Hello everyone and welcome to the BankIQ. मेरा नाम है तरुण और अब हम करेंगे मेमोरी बेस का सेट नंबर 11 और इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं SBI PO का मेंस का 2016 का पेपर। तो देखते हैं इसमें क्वेश्चंस क्या गिवन है। ओके, सो सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। ये आपके पास एक डी एफ टी गिवन है, मतलब डेटा फ्लो डायग्राम गिवन है। तो उसने हमसे क्या बताया, पहले हम उसको डिस्कस कर लेते हैं, फिर इस पर बेस्ड जो क्वेश्चन है उसको हम देखेंगे। तो यहाँ पर क्या है देखिए, उसने स्टार्टिंग करी है यहाँ से, उसने क्या बोला है कि बिल्डर, उसके बाद आस्क फॉर परमिशन। ओके, एक बिल्डर है जो कि क्या करता है, परमिशन के लिए पूछता है किन से, पीपल ऑफ सोसाइटी। ठीक है, एक सोसाइटी में कुछ लोग रहते हैं, बिल्डर है उनसे परमिशन मांगता है। अगर थर्टी परसेंट लोग एग्री कर देते हैं, ठीक है, इन that case क्या होता है, जो भी उसने परमिशन मांगी है उसके लिए वो स्टॉप हो जाता है, अगर सिर्फ थर्टी परसेंट लोग एग्री करते हैं तब। ठीक है, लेकिन अगर सेवेंटी परसेंट लोग एग्री करते हैं, इन that case वो क्या करता है, वो कुछ आर्किटेक्ट्स को हायर करता है, ठीक है, काम करने के लिए। उसके बाद आ, वो बिल्डिंग वालों से पूछता है, मतलब जो सोसाइटी में लोग रहते हैं उनसे पूछता है बिल्डिंग को खाली करने के लिए। ठीक है, अगर बिल्डिंग को खाली करने के लिए वो मांगता है टाइम टोटल एक ईयर का, इन that case फिर से वो काम रोकने के लिए बोल देते हैं। ठीक है, अगर वो छः महीने का बोलता है तो वो काम करने के लिए टाइम देते हैं, रिनोवेशन स्टार्ट हो जाता है। ठीक, उसके बाद अगर रिनोवेशन कंप्लीट हो जाता है सिक्स मंथ्स में, in that case people start shifting back, तो, तो पीपल क्या वापस लौटना स्टार्ट हो जाते हैं। अगर काम कंप्लीट नहीं होता है, इन that case उसको दो महीने और दिए जाते हैं काम करने के लिए। ठीक है, अगर काम स्टार्ट हो जाता है उसके बाद लोग वापस लौट भी जाते हैं, फिर उसके बाद checking of renovation work by people of society. Okay, जितना भी रिनोवेशन हुआ है, ठीक है, उसको चेक किया जाता है by the people of society. उसके बाद renovation valid for ten years, renovation को टेन ईयर के लिए वैलिड कर दिया जाता है एंड then stop. तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक आपके पास सोसाइटी है, उसको एक्चुअली रिनोवेट करना है, और इसको रिनोवेट करने के लिए बिल्डर क्या करता है, सबसे पहले चीज़ वो परमिशन लेता है जो भी इस सोसाइटी में लोग रहते हैं उनसे। ठीक है, अगर तीस परसेंट लोग एग्री कर दें, सिर्फ तीस परसेंट, तब तो वो काम रोक देता है, आगे नहीं बढ़ता है। लेकिन अगर सेवेंटी परसेंट लोग एग्री करते हैं, इन that case वो क्या करता है, काम को आगे बढ़ाता है और कुछ आर्किटेक्ट्स को हायर करता है। ठीक है, आर्किटेक्ट क्या करते हैं, वो काम को स्टार्ट करते हैं। अगर काम स्टार्ट होगा तो ऑब्वियसली बिल्डिंग क्या जाती है, उसको खाली कराया जाता है। अगर बिल्डिंग खाली करने का टाइम वो एक साल का लेते हैं, ठीक है, मतलब क्या जो सोसाइटी वाले हैं अगर उनसे बोला जाता है कि आप एक साल के लिए बिल्डिंग को खाली कर दिए, इन that case वो मना कर देते हैं कि नहीं हमें ये रेनोवेशन नहीं करवाना है। लेकिन अगर वो बोलते हैं कि सिर्फ छः महीने के लिए हमें इसको वैकेट करना है, इन that case उसको काम करने के लिए बोल दिया जाता है, ठीक है, रेनोवेशन स्टार्ट होता है। अगर रेनोवेशन छः महीने लेता है, इन that case क्या होता है, यस पीपल स्टार्ट शिफ्टिंग। अगर मतलब वो छः महीने में कंप्लीट हो जाता है तो, अगर छः महीने में कंप्लीट नहीं होता है इन that case no, और फिर दो महीने का और एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है, ठीक है। जब लोग वापस आ जाते हैं तो वो एक बार चेक करते हैं कि काम ठीक से हुआ है कि नहीं हुआ है, उसके बाद वैलिडेशन हो जाता है दस ईयर के लिए, और उसके बाद फिर दोबारा से आके स्टॉप, ठीक है। तो ये आपके पास क्या एक पूरा ग्राफ दिया हुआ है, ठीक। अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि उसने हमसे पूछे, तो आप इन क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। I hope इसको आप एकदम से समझ गए होंगे कि इसने क्या यहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन क्या गिवन है, उसने बोला है after and before which step builder should have taken legal permission from concern authority for renovation work. Okay, उसने हमसे ये बोला कि किस स्टेप के बाद या किस स्टेप से पहले जो बिल्डर है उसको लीगल परमिशन लेनी चाहिए कंसर्न अथॉरिटी से रिनोवेशन के लिए, ठीक है। उसने हमसे ये चीज़ बोली, मतलब क्या है कि जैसे कि कोई एक बिल्डिंग है ना, अब अगर इसको उसने रिनोवेट करना है, मान लिया गया इसमें थोड़ा बहुत उसने चेंजेस करना है, कुछ करना है, तो इसके लिए उसको कुछ लीगल परमिशन चाहिए होगी। सबसे पहले तो वो इनके लोगों से बात करेगा, वो चीज़ उसको चाहिए। दूसरी चीज़ उसमें कुछ अगर वो चेंजेस कर रहा है, मान लिया गया कि जैसे कि एक रूफ टॉप है, उसको वो थोड़ा सा बढ़ा रहा है, इस तरीके से कुछ कर रहा है, इंक्रीमेंट मतलब कुछ भी रिनोवेट वो नया अगर कर रहा है तो ऑब्वियसली उसके कुछ लीगल परमिशन चाहिए होती है। तो वो लीगल परमिशन कब लेगा, उसने हमसे ये चीज़ पूछी है, ठीक है। तो उसके लिए उसने हमें ऑप्शन दिया, देखिए क्या बोला है, after hiring required architect, okay, architect को हायर करने के बाद क्या वो परमिशन लेगा, लीगल परमिशन? नहीं, ऑब्वियसली नहीं। क्यों? क्योंकि अगर इन केस मान लिया कि उसने आर्किटेक्ट को हायर कर लिया, ठीक है, और उसके बाद ऐसा होता है कि उसे लीगल परमिशन नहीं मिलती है, तो उसने अगर हायर किया है तो उसको कुछ पैसे देने पड़ेंगे ना ऑब्वियसली। तो इसका मतलब क्या है कि हायर करने के बाद तो वो परमिशन नहीं लेगा, इसमें कोई लॉजिक नहीं है, इजंट it. Second पूछते हैं देखिए, before asking people of society to vacate their house, okay, उसने बोला कि लोगों से पूछने से पहले कि हम इसमें रिनोवेशन कराएं कि नहीं कराएं, उससे पहले वो लीगल परमिशन ले, तो ये चीज़ भी गलत है। क्यों? क्योंकि जब तक अगर वो लीगल परमिशन ले लेता है, मान लेते हैं, वो किस चीज़ के लिए लेगा लीगल परमिशन, इजंट it. वो जब तक लोगों से बात नहीं करेगा, लोग उसे परमिशन नहीं देंगे, तब तक लीगल परमिशन लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है ना उसे। क्योंकि क्या हो जाएगा, अगर मान लिया उसने लीगल परमिशन पहले ले ली कि हमें इसमें कुछ रिनोवेशन कराना है, मान लिया क्या कि एक इसमें हमें फ्लोर को और बढ़ाना है, ठीक है, और ये अगर परमिशन वो आ, लोगों से पूछने से पहले ले लेता है और उसको मिल जाती है, इन that case क्या होगा, लोग मना कर दें, फिर क्या हो जाएगा, वो तो परमिशन आपकी ख़राब हो गई ना। तो इसका मतलब क्या है कि लोगों से पूछने से पहले भी वो परमिशन नहीं ले पाएगा, ठीक है। उसके आगे उसने कहा आफ्टर टेकिंग परमिशन of the society of this, From the people of the society. हाँ, ये हमें थोड़ा सा लॉजिकल भी लग रहा है क्या, मतलब उसने पहले लोगों से पूछा कि हम रेनोवेशन कराना चाहते हैं, आप परमिशन देंगे? अगर लोगों ने हाँ कर दी, इन that case ठीक है, हम और प्रोसीजर्स को देखते हैं, हम लीगल प्रोसीजर इसमें देखेंगे कि जितना भी हमारे पास वो लोगों से बात करेगा कि हमें ये ये चीज़ करनी है, लोग परमिशन दे देंगे कि हाँ आप ये ये चीज़ कर लीजिए। अब इसके बाद वो क्या करेगा, लीगल परमिशन पर जाएगा, ठीक है, वहाँ पर, अ, जितनी भी चीज़ें लीगली उसको वो आगे कंटिन्यू करवाएगा, उसके बाद फिर आर्किटेक्ट्स को हायर करेगा, इन that case वो आगे बढ़ेगा, उससे पहले आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है ना उसको। तो इसका मतलब क्या है कि मेरे हिसाब से भी थर्ड होना चाहिए ऑप्शन। एक बार फोर्थ वाले को चेक कर लेते हैं, बोला after asking people of the society to vacate their house, नहीं ये भी चीज़ गलत है, you know कि लोगों से बोल दिया कि आप बिल्डिंग को खाली करिए, ठीक है, मान लिया कि लोगों ने बिल्डिंग खाली कर दी और उसके बाद लीगल परमिशन उसको नहीं मिली तो there is no use ना। इसका मतलब क्या फोर्थ भी नहीं हो सकता, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, third one is the right answer. ठीक है, I hope समझ रहे हो, बहुत लॉजिकली समझिए इसको, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आराम से सोचिए, आप, आराम से इसके क्वेश्चंस को कर लेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उसने क्या बोला कि which condition is sufficient to make sure that the renovation work will be completed in six months. Okay, इसमें से हमारे पास कौन सी कंडीशन ऐसी है जो कि ये बताएगी कि काम छः महीने में ही कंप्लीट होगा। ठीक है, पहला उसने बोला कि concern authority are regularly visiting to renovation, to renovation site for cross check of work. Okay, जो भी आपके पास कंसर्न अथॉरिटी है अगर वो रेगुलरली विजिट कर रही है रिनोवेशन के काम को देखने के लिए, ठीक है, इन that case क्या वो छः महीने के लिए कंप्लीट होगा? बताइए। नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। क्यों नहीं है ज़रूरी, मैं आपको रीज़न बताता हूँ। यहाँ पर उसने हमें बताया क्या, अगर छः महीने में कंप्लीट हो जाता है इन that case क्या हो जाएगा, वो आगे बढ़ेगा। लेकिन अगर कंप्लीट नहीं भी होता है ना तो उसको दो महीने का और यहाँ पर टाइम मिल जाएगा। तो जो अथॉरिटी है उसके दिमाग में ये चीज़ है क्या, इन केस अगर वो छः महीने में कंप्लीट नहीं होता है ना, इन that case also उसको दो महीने का टाइम मिल सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि अथॉरिटी उसको एग्जैक्टली छः महीने में ही कंप्लीट करवाए। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि फर्स्ट वाला तो नहीं होगा, you know. Second देखते हैं कि builder, builders are planning to make renovation make valid for fifteen years. Builder चाहता है कि जो रिनोवेशन है वो वैलिड रहे फिफ्टीन ईयर्स के लिए, तो नहीं, ये भी कोई हमें कोई कॉन्क्रीट रीज़न नहीं लग रहा है जो कि सफिशिएंट हो किस लिए कि वो छः महीने में काम हो जाएगा। ठीक है, ये नहीं। उसके बाद नन ऑफ the option एक बार चेक कर लेते हैं। People of society have given ultimatum to builder to complete renovation in six month, otherwise they will go for hunger strike. ये कोई रीज़न ही नहीं बनता है ना कि आप कंप्लीट काम करिए नहीं तो आप हम क्या चलेंगे, हंगर स्ट्राइक पर चलेंगे। काम अगर ठीक से नहीं होगा तो उसको कोई फ़ायदा नहीं है ना। और ऑब्वियसली यहाँ पर उसने एक हमें कंडीशन दी हुई है क्या कि जो वो काम है अगर कंप्लीट नहीं भी होता है छः महीने में तो दो महीने का उसको टाइम मिलेगा।
ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि ये भी आपके पास कॉन्क्रीट रीजन नहीं है। डेटा सफिशिएंट, हाँ ये चीज़ सही है। डेटा क्या है, इनसफिशिएंट है मतलब। ओके, सो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डेटा इनसफिशिएंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में उसने बोला है क्या, which step of renovation is logically missing in the data flow diagram. Okay, so इनमें से एक ऐसा स्टेप कौन सा है जो कि लॉजिकली मिसिंग है। तो देखिए पहला उसने बोला कि if thirty percent of people get agrees for renovation then builder should again try to convince people. Okay, उसने बोला कि अगर तीस परसेंट लोग uh, ही एग्री होते हैं, मतलब यहाँ पर इन that case उसको दोबारा से एक बार कंसर्न करना चाहिए लोगों से। नहीं, ये कोई ऐसा लॉजिकली रीज़न नहीं है, मतलब एक बार लोगों ने जब मना कर दिया तो हम उसको बार बार I mean convince करके क्या कर लेंगे, ठीक है, नहीं, तो ये एक अच्छा स्टेप नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। देखिए builder should take legal permission from concern authority for renovation. हाँ, बिल्डर को एक लीगल परमिशन लेनी चाहिए कंसर्न अथॉरिटी से, तो ये चीज़ मुझे सही लग रही अभी तक जो मेरे को लगा, you know obviously यहाँ पर कहीं भी उसने लीगल वाले की बात नहीं करी है कि लीगल परमिशन उसने ले लेनी चाहिए। लीगल परमिशन ऑब्वियस है, ज़रूरी है गवर्नमेंट से उसे लेना, तो इसका लगा मेरे को अभी तक ये लग रहा है, इसके बाद भी चेक कर लेते हैं। To complete renovation builder should take three और four time slot, time duration slot. Okay, उसने लगा कि काम को कंप्लीट करने के तीन से चार टाइम ड्यूरेशन स्लॉट नहीं, जब वो ऑब्वियसली पूरा का पूरा खाली करवा रहा है तो वो तीन से चार स्लॉट क्यों ले, you know बार बार लोगों को वैकेट करवाए फिर बुलवाए, वैकेट करवाए फिर बुलवाए, ये कोई रीज़न नहीं है। उसके बाद before vacating house people should take suggestions from their relatives. Okay, घर खाली करने से पहले लोगों को सजेशंस लेना किसी रिलेटिव से ज़रूरी थोड़ी ना है, काम तो उनको अपने घर पे करवाना है ना, वो दूसरों से पूछ कर क्या डिसीजन लेंगे, इजंट it. इसका मतलब ये भी नहीं लॉजिकली नहीं है, तो लॉजिकली जो मुझे सही लगा वो बी वाला ही लगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, B one is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए ओके, सो नेक्स्ट आपके पास एक पजल दी हुई है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अब मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, सेवन पर्सन जिनके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं, not necessarily in the same order, is working in an organisation as assistant manager, manager, deputy general manager, उसके बाद और कुछ यहाँ पर पोस्ट हमें दी हुई है, ठीक है, एंड लाइक डिफरेंट सिटीज़, उसके बाद सिटीज़ के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक। तो उसने हमें क्या बोला कि सात लोग हैं, सेवन पर्सन है, ठीक है, जो कि अलग अलग पोस्ट पर है एक ऑर्गेनाइजेशन में, फाइन। उसके बाद उनको अलग अलग सिटीज़ पसंद है तो सात सिटीज़ हैं। उसके बाद उसने आगे ये इंपॉर्टेंट बोला है क्या कि positions has been increasing order of their experience, CEO is the most experienced person and the assistant manager is the least experienced. मतलब क्या है कि जो भी यहाँ पर आपके पास पोस्ट दी हुई है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। असिस्टेंट मैनेजर, उसके बाद जो पोस्ट आएगी वो मैनेजर की आएगी, उसके बाद जो पोस्ट आएगी वो डिप्टी जनरल मैनेजर की आएगी, उसके बाद जो आएगी वो जनरल मैनेजर की आएगी, इसी तरीके से कहाँ तक चलेगी, सीईओ तक चलेगी, ठीक है। इस डायरेक्शन में वो इंक्रीज हो रही है, फाइन, मतलब एक्सपीरियंस के रिस्पेक्ट में।
तो उसने हमें यही सारी कंडीशंस दी हैं। अब देखिए इसको हम करेंगे किस तरीके से, ठीक है। देखिए सबसे पहले इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर ये सारी पोजीशंस जो है ना मेरे पास पोस्ट दी हुई हैं उनको लिख लेते हैं। मतलब क्या, ए एम, एम जी, ठीक है, डी जी एम, उसके बाद जी एम, सी जी एम, उसके बाद E D and then C E O, fine. उसके बाद देखिए कंडीशन को लिखते हैं, तो कंडीशन उसने हमने क्या बताया कि C is junior to only two person, okay. C junior है सिर्फ दो लोगों से, बाकी सबसे एक्सपीरियंस्ड है। इसका मतलब सी कहाँ पर होगा, सी सी जी एम होगा ऑब्वियसली। देख लीजिए दो लोगों से जूनियर है, बाकी सबसे क्या है ये सीनियर है, ठीक है। उसके बाद D does not like Ranchi, okay, D को रांची नहीं पसंद है, fine. Person who likes Chandigarh is junior to E but not least junior. अच्छा, उसने बोला कि वो पर्सन जिसको चंडीगढ़ पसंद है वो, ओके चंडीगढ़, वो जूनियर है किससे, ई से, बट ये लीस्ट नहीं है, मतलब क्या ई एम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद person who likes Patna is senior to E D, okay, वो पर्सन जिसको पटना पसंद है, ठीक है, वो सीनियर है किससे, ई डी से। उसके बाद person who likes Ranchi is senior to F but junior to E, okay, और वो पर्सन जो रांची पसंद करता है, ठीक है, वो सीनियर है किससे, एफ से, ओके, वो सीनियर है एफ से बट जूनियर है किससे, ई से, ठीक है। उसके बाद E is junior to C G M, okay, E क्या है, जूनियर है किससे, सी जी एम से, ओके सी जी एम, मतलब क्या ई कहाँ होगा, वो इन चारों में कहीं होगा, ठीक है। उसके बाद उसने क्या बोला कि बट सीनियर टू जी, अच्छा उसने ई की ही बात करी है, ई सीनियर है किससे, जी से है, ठीक है। उसके बाद F is junior to G, okay, F junior है जी से और उसको आगरा पसंद है, ठीक है। उसके बाद अब B senior to E, B senior है किससे, ई से, ठीक है, but not the senior most, लेकिन वो सीनियर मोस्ट नहीं है, ओके, सो बी आपके पास सीनियर मोस्ट नहीं है, ठीक है। उसके बाद उसने बोला क्या कि C G M does not like Bhopal, okay, C G M को भोपाल नहीं पसंद है, फाइन। उसके बाद G is junior to A, G junior है किससे, G is junior to A, fine, but not to D, अच्छा लेकिन डी से जूनियर नहीं, मतलब क्या है, डी से वो सीनियर होगी, ठीक है। उसके बाद C G M is senior to one who likes Jaipur, okay, और सी जी एम सीनियर है किससे, जयपुर से। तो मैं उसने हमें ये कंडीशंस और दी। अब देखिए ये सारे आपके पास कंडीशंस है ना, अब आप इसका यूज़ किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले अगर मैं स्टार्ट करना चाहूँ तो देखिए ई हम जानते हैं ई कहाँ पर होगा, इन चारों में कहीं होगा। फाइन। अगर मैं ई से जूनियर की बात करूँ तो देखिए कितने हैं, जी है, एफ है और डी है, ठीक है। ये तीन तो आपके पास क्या है, जूनियर है ना। अब देखिए अगर ये तीन ई से जूनियर है, इसका मतलब ई कहाँ पर आ सकता है, मैक्सिमम आपका ई यहीं पर तो आ सकता है ना, और तो कहीं आएगा ही नहीं, इजंट it. ये चीज़ क्लियर है ना आपको, मतलब क्या ई से जो जूनियर है वो कौन है, जी है, एफ है और डी है, हमें ये चीज़ तो क्लियर थी, है ना। तो इसका मतलब आपके पास ई यहीं पर आ सकता है। फाइन। उसके बाद अगर मैं बात करूँ कि जी से जूनियर कौन है, देखिए जी से जूनियर की अगर मैं बात करूँ तो एफ है और डी है। इसका मतलब एक चीज़ कंफर्म और हो गई आपको क्या, कि आपके पास जी कहाँ आना चाहिए, जी यहीं पर आना चाहिए, ठीक है। अब आपके पास क्या बचा, आपके पास बचा एफ और आपके पास बचा डी, ठीक है। अब आपका एफ डी, एफ डी कहाँ पर आएगा, हमें ये चीज़ को चेक करना है। फाइन। अगर हम बात करते हैं किसकी, एफ की, मान लेते हैं कि एफ आपका यहाँ पर है, ठीक है, तो ये एफ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, आगरा हो जाएगा। फाइन। उसके बाद डी बचेगा, डी कहाँ पर आएगा, डी आएगा यहाँ पर। फाइन। अब देखिए उसने क्या बोला था कि ई से जूनियर रांची है, लेकिन एफ से क्या है, वो सीनियर है। इसका मतलब आपके पास रांची कहाँ आ सकता है, सिर्फ रांची यहीं पर आएगा इसके हिसाब से। फिर चंडीगढ़ की अगर बात करूँ तो वो ई से जूनियर है, तो फिर चंडीगढ़ तो यहीं पर आ पाएगा ना, लेकिन यहाँ पर चंडीगढ़ आ नहीं सकता है। तो इस वजह से हमें एक चीज़ कंफर्म होगी क्या कि आपका एफ यहाँ पर नहीं आएगा। अगर एफ यहाँ पर नहीं आएगा तो हम एफ को कहाँ पर पुट कर सकते हैं, सिर्फ यहीं पर तो पुट कर सकते हैं ना। यहाँ पर पुट करके देखते हैं। देखिए अगर हम एफ को यहाँ पर पुट करते हैं, ये कहाँ से, आगरा से है, ठीक है, तो हमारे पास डी यहीं पर आएगा। फिर उसके बाद रांची आपका कहाँ है, इन दोनों में कहीं आएगा, लेकिन रांची आपका डी हो नहीं सकता है, इसका मतलब ये होगा आपके पास रांची, ठीक है। और फिर आपके पास चंडीगढ़ बचा है, वो ई से जूनियर है, इसका मतलब चंडीगढ़ होगा यहाँ पर, और कहीं हो नहीं सकता है, ठीक है। तो ये हमने पुट कर लिया। अब इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ तो आपके पास देखिए उसने क्या बोला था कि जो बी है वो सीनियर है किससे, ई से, लेकिन वो सीईओ नहीं, मतलब क्या टॉप मोस्ट नहीं है वो, ठीक है। इसका मतलब क्या आएगा, आपके पास बी आएगा यहाँ पर और ए आएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूँ जयपुर की, तो जयपुर आपका क्या है, वो जूनियर है किससे, सी जी एम से, इसका मतलब जयपुर आएगा यहाँ पर, ये चीज़ हमें कंफर्म है, ठीक है। और पटना क्या है, वो ई डी से सीनियर है, इसका मतलब वो आएगा यहाँ पर, ठीक है। और ये आपका भोपाल हो नहीं सकता है, तो भोपाल आएगा यहाँ पर। आपके पास मुंबई बचा, मुंबई को हम कहाँ पुट कर सकते हैं, यहीं पर पुट कर सकते हैं ना, तो मुंबई आएगा यहाँ पर। तो ये बनेगी क्या हमारी फाइनल पजल। I hope आज हमने जितने क्वेश्चंस किए वो आपको समझ में आए होंगे। Thank you so much.